उधारण 5 एक रेखा L दो सकेंद्री वृत्तो एक ही केंद्र वाले वृत्त को A, B, C और D बिंदुओं पर प्रतिछेत करती है जो कि आकरिती हमारे पस है यदि A, D बराबर 18 cm तथा B, C बराबर 8 cm हो तो A, B का मान ज्याद कीजिए वृत्तो का केंद्र O है, हल, केंद्र O से रेखा L पर लंब, O M, खीचिये हमने सबसे पहले केंद्र O से रेखा L जो D है हमारे आकरिती में पर लंब, O M, कीचा अब यहाँ पर हमारे पास O M, लंब है B, C पर तब हम जानते है कि किसी वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समदिबाजित करता है इसलिए B, M बराबर M, C यह हमारा समीकरण एक हमने इसे ले लिया अब कहीं हम आकरिती में देखेंगे कि जो हमारे पास B, C है रेखाकंड उस B, C को हम लिख सकते हैं B, M, Dhan, M, C इसका योग जो है B, M रेखाकंड और M, C रेखाकंड को जोडने पर हमें रेखाकंड B, C प्राप्त हो रहा है अब चुकि हम समीकरण एक में यह देख चुके है कि B, M, M, C के बराबर है तो हम M, C के स्थान पे B, M रखेंगे तो B, M, Dhan, B, M बराबर B, C की जो लंबाई है वो प्राश्ण अनुसार 8 cm है तो यहां B, M और B, M का योग दो गुणा B, M बराबर 8 cm यह B, M की लंबाई जो है आठ बटा दो दो का पक्षानतर होंगा 8 बटा दो बराबर 4 cm होगी तो हमने रेखा करण B, M की लंबाई 4 cm ज्याद की इस प्रकार O, M लंब है रेखा करण A, D पर भी हम देख सकते हैं कि इसी प्रकार O, M लंब है A, D पर तो यहाँ पर हमारे पास A, M बराबर M, D हो जाएंगा क्योंकि हम जानते हैं कि किसी वृत के केंदर से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को सम दिभाजित करता है तो इस तरह से हम ने प्राप्त किया A, M बराबर M, D जो कि हमारा समी करण 2 है अब हम फिर से पुना A, D को लिखेंगे A, M, D धन, M, D बराबर A, M, D का जो रेखाकांट का योग है वो A, D के बराबर होंगा अब हम M, D के स्थान पर A, M लिख लेते हैं तो क्योंकि M, D बराबर A, M है तो A, M धन, A, M बराबर A, D या A, M धन, A, M जो है 2, M बराबर 2, M बराबर A, D का मान जो है हमारे पास दिया है अठारा सेंटिमीटर अब 2 का पक्षानतर हम करेंगे तो A, M बराबर 18 बराबर 2 तो यह हो जाएगा 9 सेंटिमीटर इस तरह से हमने प्राप्त किया A, M का मान 9 सेंटिमीटर अब हमें रेखाखंड A, B की लंबाई ज्याद करना है तो अता हम लिखेंगे हम हमें ग्याद करना है A, B रेखाखंड का मान तो A, B रेखाखंड को हम लिख सकते हैं हमारे पास A, M का मान है और A, M में कहीं हम B, M को घटाते हैं तो हमें A, B प्राप्त होंगा अब हमने A, B यहाँ पर 9 cm ग्याद किया है और उसी तरह से B, M जो हमारा 4 cm है 9 में से 4 को हम घटाते हैं तो हमें 5 cm प्राप्त होता है तो इस तरह से हमने ग्याद किया कि A, B जो रेखाखंड है उसकी लंबाई जो है 5 cm है इस तरह से हमने A, B का मान 5 cm ग्याद किया या इस रेखाखंड या इस उधाराण का हल होगा